आपके पास moto edge 40 है, edge 40 neo, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप hotspot की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो hotspot की सेटिंग के लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। Hotspot एंड टेथरिंग पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ वाईफाई hotspot पे क्लिक कर लेंगे, इसे ऑन कर देंगे। ऑन करने के साथ यहाँ पे hotspot का नेम चेंज करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप इसको कट करके
अरे भाई और भी काम होते हैं, फौज में नहीं गए हो क्या? क्या लगता है उस काम को बाद में करोगे?
अपना नेम डाल के ओके कर देंगे।
दूसरा काम कब होगा?
डाल दिया। यहाँ क्यूआर कोड का ऑप्शन आ जाएगा, क्यूआर कोड शो करके स्कैन कर सकते हैं आप, बिना password के आप कनेक्ट कर सकते हैं।
दूसरा काम करेंगे ना।
अगर आपको आपका डिवाइस हाइड करना है तो इसे ऑन कर देंगे, तो जिस फ़ोन से कनेक्टेड है सिर्फ उसी फ़ोन में शो करेगा, बाकी फ़ोन से हाइड हो जाएगा। सिक्योरिटी को आप यहाँ पे V P A two, V P A three ऐसे करके चेंज कर सकते हैं। और ये तब चेंज करना होता है जब कोई डिवाइस आपका गेमिंग डिवाइस कनेक्ट नहीं हो रहा है hotspot से, तब। Hotspot का password का ऑप्शन आ जाता है, यहाँ से आप password देख सकते हैं और ऐसे करके यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। मिनिमम एट डिजिट का होगा, ओके कर देंगे। कंपैटिबिलिटी वाईफाई सिक्स आप रहने देंगे और इसको भी ऑन रहने देंगे, ठीक है। और मैनेज डिवाइस यहाँ से
भाई उसमें डायरेक्ट डालो भैया,
इसको ऐसे रहने देंगे। और डिवाइस लिमिट आप मैक्सिमम दस कर सकते हैं, मिनिमम एक डिवाइस ऐड कर सकते हैं, तो मैं दो कर लूँगी, दो से ज़्यादा कनेक्ट नहीं करने हैं। और यहाँ पे कोई डिवाइस कनेक्टेड होगा तो एक दो तीन जो भी नंबर होगा वो शो कर जाएगा या फिर डिवाइस के नेम आ जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे आप कोई डिवाइस रिमूव भी कर सकते हैं खुद से। टाइम आउट सेटिंग पे आप टेन मिनट ही रहने देंगे, कोई डिवाइस कनेक्ट नहीं होगा तो अपने आप दस मिनट बाद ऑफ हो जाएगा hotspot. इतना करने के बाद बैक कर लेंगे। और यहाँ पे hotspot का ना आपको शॉर्टकट देखने को मिल जाता है, यहीं से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। बाकी इस पर क्लिक करके रखेंगे ना तो भी आपको सेम सेटिंग देखने को मिल जाती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।